सार्यां विच उस जोगी ने इस तरह केहा, मुनुखादे समू वेक वेके हरान हो रहे सन, फिर गुरु अर्जन देव जी ने उस मुनी नाल इस तरह बचन कीते, हे जो गिश्वर ए अस्चर्च है, ना कहे जानवाले ब्रह्मनू कोई किस तरह कहे, उस दा नाम अगम अगोच है, ओ कदे वी इंदरियां दा विशा नहीं है, तैननू दसन अते सिख्या देन खतर कृपा करके गुरु जी उचारन कर देहन, जो अपने मान वीच समगरी रचदा है, ओ साब सुपने वांग सच प्रतीत हुंदा है, डार के बड़ बड़ा के उठदा है, इस तरी मेल नाल बीच पात हुंदा है, कदी हसदा है, अते कदे इरोंदा है, अते कदे देल वीच बड़ा पसाज तार करदा है, जिसनू सुपने वीच साच जानदा है, खुशी गमें दी उस समय रचना करदा है, जे उस समय इसनू चूठ मनने, ता सुपने दी एसारी किरिया कदे वीना ह जेवे बाजीगर अपनी मायानों मिथ्या समझ के ना दुखी हुन्दा है अते ना खुश हुन्दा है दिल विच परसान होंदा है अते दुखदाई वस्तु मिलनते हिरते विच पारी दुखी होंदा है प्रेम दवैक डार आद जो हन एनानु तार्न करके अनेक दुख पोंदा है वडेपा गनाल जाद सत्गुर मिल दे हन तां सारे क्रेश मिटा के प्राणी नू बचा लेंदे हन जेवें सुपनेविच छेर बहुत प्यानक लगदा है वेखदया ही बहुत डार उपज़दा है पजिया जन्दा नहीं डिग डिग पेंदा है कमजोर हो जन्दा है डर्दा आते बड़बड़ूंदा है इने विच कोई जागदा मनुक आउंदा है दुखी जान के फड़ के जगउंदा है इस दरां धर्या जान के सद्गुर वेगदा है ओह उपदेश दे के बाउत सुक दिन्दे हन जनम मरन दो में तेरे विच नई हन पोक प्यास भी तेरे विच नई है खुशी गमे भी तेरे विच नई है इस तो परे जड़ा रूप है उसनू समझ मैं हां इतियाद जद उपदेश दिते ता हिरदे विचों अग्यानता दा नाश हो गया ताद इस जगत नू चूठ मन्या इस पर थाए गुरु जुने एक शबदा उचारन कीता सुही महला पंजबा कार पहला एक्कियों कार सत्कुर परशाद बाजीगर जैसे बाजी पाई नाना रूप पेक दिखलाई सांग उतार थम्यों पसारा सब एको एकंकारा कवन रूप दिस्ट्यों बिन सायो कत है गयो ओह कतते आयो रहाओ पाव कि जि कास रूपा आते पेसां विच दे सांदा है इसे तरह प्रभू जद अपना पेस उतार दिन्दा है अते अपनी खेड खत्म कर दिन्दा है तां केवल एक रहा जांदा है केवल एक ही किन्ने रूप नजरी पए ते फिर अलोप हो गए ओह किदर चले गए हन अते किदरू है अते अनेक तूपतारन करके सवांग दिखाऊंदा है ओह अनेक परकारदी क्रिया करदा है अखाड़ा बनके फिर दा आते लड़दा है ओना विच्चों एक बाजीगर सच्चा है अते उस दी बाजी सब मिथ्या आते कच्ची पिली है सारियां पुत्रियां मनु कदे किसे नूँ हरांदा है अते किसे नूँ जितांदा है किसे नूँ सोगी बनांदा है अते किसे नूँ खुशी अपजांदा है जद सारा को समेट लेंदा है ता सारा कोश करनवाला एक बाजीगर ही रह जन्दा है गुरु अरजन देवजी उपतेशी दिन्देहन के इस तरह अपनी इश्शाउन सार अनपव कार्ज करदा है अतिय आन्त रुप अते जीव जंत पैदा कीते हन उस ने अपनी शक्टी नू आप विच परविस्या है जीवन नू जेतना परदान कीती है जिस ना सारे अपने कार्या कारदे हन उस जोगी ने फिर गुरुजी नू पुशया के एह किस रूप विच उत्पन होंदा है दसो जड़ा विनाशवान है जालनू सब लहरा ही जानदा है ओ हर तरह ना कार्यानू सिद्ध ही करदा है सब रितियां अंसार इशनान करदा है अते सदा ही प्यास अते मैल नानू रहत लेंदा है हे जोगी हुन तीसरे बारे सुनू सोग त्रिश्टाननू हिर्दे विच इंज जानू सोना इक है पर उस दे गैने बहुत परकार्दे हन वाले कड़े आद कई परकार्दे जेवर बांदे हन सोने दे नामनू शड के इस तरह केंदे हन ए कड़ा है ए वाले हन ए अंगूठी है कई तरह दे जेडा सुने आर उन्ना दी पर्ख करदा है ओ सोने तो बगैर मान विच होर कुझ नी तारन करदा ओ गैने दे नाम अते अकार दी गिंती नहीं करदा ओ असल विच सोने दी पर्ख करदा है इस तरह ग्यान नी काइनाद दे जीवान दी वाक वाक नावनू नहीं उचारदा उसनू तार जीव विच एक ब्रह्म ही दिखाई दिन्दा है गैने तो पहला सुब सोना सी गैने बढ़न विच वी उस विच कोई पेद नी होया सोने तो बिणा होर कुझ नई बुद्धी वान केवल इस तरह जानदा है पहला जगत वेच एक ही ब्रह्म सुरूप सी फिर जगत वेच इस दियां अनेकाई अनुपव आत्मावा पान गईयां जेहडियां कई प्रकार नाल नश्ट हो जान दियां ब्रह्म तो बिना दूसरा कोई नहीं है इस तरह उस मुनी दे सवाला दे उसनों सारे जवाब मिल गए अते फिर उसने अपना सीस गुरू अरजन देव जी दे चरना विच रख्या अते मुक्त हो गया